हेलो मारी डियर फ्रेंड्स आसा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे मैं हूँ आफचल आपके यूटूब चैनल मनेज्मेंट स्टेडी मंत्रा में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तो हम इस वीडियों में डिस्कस करेंगे जो रिजल्ट आउट हुआ है जो अन्णे फिजल्ट नीज्मेंक डिस्कस कुरेंगे उसके regarding discuss करेंगे कि cut-off क्या गया है, percentile क्या है, कितने लोगों जियाराफ मिला है, किनका net clear हुआ है, उसको हम discuss करेंगे तो सबसे पहले जिन लोगों का जियाराफ है, net clear हो गया है तो उनको बहुत-बहुत congratulations, बहुत-बहुत बदाही हो उनको कि उनका जो उन्होंने मेहनत की थी, उसका उनको result मिला, तो बहुत-बहुत बदाही हो हमारे channel की तरफ से, management study मंत्रिया की तरफ से और guys अगर जिन लोगों का exam clear नहीं हो पाया है, नहीं उनका net हुआ है और नहीं उनका जियाराफ हो पाया है, तो बिल्कुल भी ऐसे लोग demotivate नहों, कोई नहीं opportunity आपको मिली थी, अब आपको जो coming opportunity आपके पास है, June में आपका exam होने जा रहा है, तो उसके लिए आप अच बिल्कुल positive mind side के साथ आपको preparation करनी है, त्यारी करनी है, और अपने आपको analyze करिए, जो अपने अभी 5 का exam दिया था, उसमें कहां-कहां आपकी कमिया रहे गी, कौन-कुन से आप weakness थी, कि आपने किस प्रिकार study करी, उनको आप उनको analyze करिए, और उन weakness पे आप work करिए, और रि preparation के साथ जूर में exam देजिए, तो definitely आपका GRF है, वो आपका clear हो जाएगा, तो guys देखते हैं कि basically, इसका result किस प्रिकार रहा, कि जो cut-off किया गई है, तो आपको result तो आप लोग उनको check करी लिया होगा, अगर नहीं check कर आए, तो NTA की website पर जाएए, बहाँ पर result release कर दिया गया आप देखोंगे, आप सब कुछ detail आगई है, कि आपका scorecard भी उन्हों दे दिया है, आपकी result भी declare कर दिया है, और जो आपकी final answer की है, वो भी आपकी release कर दी गई है, और आपकी subject wise कितनी cut-off है, वो release कर दी, उसके marks release कर दी गई है, और subject wise आपकी percentile निकलती है, वो भी आपकी release क दी गई है, तो सबसे पहले हम देखते हैं आपकी subject wise जो percentage कितनी है, उसको देखते हैं, अगर हमें आपकी देखते हैं, management subject के रिकार्ड जिसका code 70 ने उसकी देखते हैं, तो उसमें जो general categories के लिए and reserve के लिए, नेट के लिए जो उसकी minimum cut-off गई है, वो 164 यानि 164 गई है, जि 299 लोगों का उन्होंने selection किया है, नेट के लिए, और जो जर्फ के cut-off गई है, वो 202 जर्फ के लिए गई है, और कितने लोगों को उन्होंने selection किया है, 20 लोगों को उन्होंने जर्फ के लिए लिया है, right, clear हुआ है, ऐसी हम EBS में जाते हैं, एक normal b के section में, तो अबं 52 minimum cut-off ह और 46 लोग उन्होंने नेट में लिए है, जाराफ के लिए बन 76 है, और 5 लोग उन्होंने लिए है, अगर मैं OBC, NCL, यानि नॉन क्रीमी लेर की बात करता हूं, तो इसकी जो मिनीमम कटफ गई है, बन 46, यानि पिछली की तुल्लाम, लाश्टे की तुल्लाम देखते हैं, तो इसकी कटफ थोड़ी नीचे गई है, बन 56, और जो कितने लोगा सेलेक्शन हुआ है, नेट के लिए, बन 72 का सेलेक्शन नेट के लिए हुआ है, अगर मैं इसी कास के लिए बात करता हूं, OBC के लिए, जाराफ इतने हुआ, तो बन 74 पर जाराफ के लिए हुआ है, मिनीम कट सेम रहती है, और अब देखते हैं कि हम परसेंटाइल, जो निकलिए है, वो किस परकारी है, अगर मैं कामर्स की परसेंटाइल देखता हूं, यहाँ पर, आप किसी की भी देख सकते हो, अपने सब्जेट के कोर्डिंग, अगर मैं कामर्स की देखता हूं, और रिजर्व क्र सेलेक्शन हुआ है और ज्यारफ के लिए जो गाईज है वो 99.72 परसेंटाइल है कॉमर्स के लिए और रिजर्व क्रेड़ा के लिए और कितने लोगों को ज्यारफ मिला है बं 32 लोगों को ज्यारफ मिला है इसी पिलकार आप एकनॉमिक बीकर सेक्षन देख सकते है 93 नेट के लिए कितने के सेलेक्शन हुआ है नेट में 344 और 99 उसकी ज्यारफ की और 33 लोगों ने लिया है उसके ज्यारफ के लिए सेलेक्शन हुआ है ईबियस में ऐसी ओबियस और नॉन क्रीमी लेर देखते हैं तो 91 परसेंटाइल की 91.57 परसेंटाइल है 1027 का जो सेलेक्शन हुआ है नेट के लिए अगर मैं ज्यारफ की बाग करता हूँ इसी कर्टाइगरीज में तो 98.96 जो है वो ज्यारफ के लिए और टोटल 89 कंडिरेट का सेलेक्शन हुआ ज्यारफ में कॉमर्स ओभी सी नॉन क्रीमी लेर के लिए तो यहां से अपनी परसेंटाइल चेक कर सकते हैं और अपनी यहां पर जो परसेंटेज स्कोर कार्ड है उसको भी चेक कर सकते हैं अब जो फाइनल आंसर की है वो यहां प यही बताना चाहूँगा दोस्तों कि अगर किसी बज़े से आपका सेलेक्शन नहीं हो पाया है तो बिल्कुल भी डिमोटिवेट नहीं होना है एकदम पॉजिटिव रहना है और जून का जो आपके पास एक अपॉशनूटी है बहुत ही गोल्डन अपॉशनूटी है उसको हमें अच्छे से ग्रेप करना है ताकि इस बार में जो मिस्टेक हुई है तो वो मिस्टेक हमारी जून में नहीं होना चाहिए और जून में हम डफिनेटली जो जियारा पर उसको क्रेक करेंगे और इसको इसको प्रिपरेशन के रिगार्डिंग मैनेजमेंट और कॉमर्स के रिगर्णिन, मेरी आपको किसी परकार हिल चाहिए तो आप मुझे कुमेंट कर सकते आइट में लगातार आपकर टचमेर होंगा और जो हमारा चैनल होगा आप चैनल होगा सब्सक्राइब के लीजिए ताकि कि हैं पर लगातार management के regarding commerce के regarding सारा syllabus कबर कर रहा हूं और अगर अभी तक है आपने हमारी टेलिग्राम लिंक है टेलिग्राम चैनल रि उसको जॉइन नहीं नहीं रहा है तो टेलिग्राम गृर्प को भी आप जॉइन के लिजीए ताकि बहाँ पर मैं जो वीडियो की PDF शेल करता रहता हूँ तो गाईज अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दो और अपने दोस्तों की भी शेल कर दो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ में जो बेल आइकन है उसको ओन कर दीजिए ताकि जितने भी आने वाली ऐसी ही इंफॉर्मेटेड वीडियो या जो इंपोर्टेंट वीडियो आपके एक्जाम परेंट आप व्यू से उनका नोटिफिक्रिक्रिशन आपके पास पहुँचे तो गई चलते हैं मिलते हैं इस पूडियो में थेंक यू हब आ नाइस जे थेंक यू